तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS vision academy पर। तो आप सभी को पुनः शुभकामनाएं आपके रिजल्ट के लिए। CG SET EXAM को लेकर के बात कर रहे हैं। CG SET EXam आयोजित हो चुका है प्रथम और दूसरा पाली में। पहला पाली में हम जीएस मतलब जनरल पेपर देखे थे, तो जनरल पेपर का ये मॉडल आंसर हम देखेंगे। तो चलिए, जनरल पेपर का ये मॉडल आंसर है। जनरल पेपर जो फर्स्ट पेपर था, जिसको सभी सब्जेक्ट वाले दिए हैं, उसमें कुछ क्वेश्चन का मॉडल आंसर हमारे द्वारा और कुछ आपके अनुभवी सर हैं उनके द्वारा ये मॉडल आंसर छाटा गया है। ये हमारे जो सर हैं और हमारे द्वारा ये आंसर आपको बताया जाएगा। इसे प्रमाणिक आंसर न माने, एक चीज़ मैं बता दूं, इसे प्रमाणिक आंसर न माने। अगर आपको लगता है कि आंसर दूसरा हो सकता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और एक तरह से आपके सहयोग के लिए आप प्रमाणिक एक तरह से ये आंसर बताया जा रहा है, प्रमाणिक आंसर न माने। सीजी व्यापम द्वारा एक दो दिन में प्रमाणिक आंसर जारी कर दिया जाएगा और वो भी दावा आपत्ति के बाद फाइनल आंसर आता है, आप सभी जानते हैं। तो सीजी व्यापम का आंसर में हम मिलान करेंगे, लेकिन फिलहाल हम अपना स्कोरिंग देखने के लिए आपके सहयोग के लिए, चूँकि आप बहुत लंबा वीडियो देखे हैं, लगातार हमारे चैनल के माध्यम से पेपर सॉल्व किए हैं, इस इसलिए हम जो है पहला देखते हैं आज क्वेश्चन पेपर। यहाँ पे ये question paper general paper first का है, जिसका सही आंसर बताने का प्रयास करेंगे आपको, आ, क्योंकि टीम के द्वारा छाटा गया है, कुछ गणित के सर हैं, कुछ और हैं और कुछ हमारे द्वारा भी। तो इस तरह से चलिए, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आने वाले अंक, तो गणित से स्टार्ट करते हैं। क्या होगा देखिए, दस, बीस, इकतीस, छप्पन, सत्तर। तो देखिए दस के बाद क्या है, बीस है, मतलब दस का अंतर है। बीस के बाद तीस में ग्यारह का अंतर है, फिर इकतीस के बाद फिर बारह का अंतर हो जाएगा, तो इकतीस बारह तिरालीस, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका। ये एकदम एग्जैक्ट आंसर है, ये ध्यान रखिएगा। जो एग्जैक्ट है उसको आपको बताया जाएगा और जो कन्फ्यूजन होगा उसमें आप भी कमेंट कर सकते हैं। और कौन सा सबसे महत्तम भिन्न है, इसका आंसर अभी ढूंढा नहीं गया है, तो अगर आपके द्वारा आंसर है तो आप आंसर कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए आगे जो क्वेश्चन है, यदि एक्स बराबर, देखिए ये तेईसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यदि एक्स बराबर एक्स बटे वाई बराबर दो बटे तीन, तो स्तंभ दो के मान को फर्स्ट के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए सुमेलित करना है, कैसे सुमेलित होगा देखिए, एक्स बटे वाई बराबर दो बटे तीन, मतलब एक्स बराबर क्या दिया दो, तो पहला जो ए है ये हम क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं। दो गुणा दो, एक्स का मान दो है तो दो गुणा दो हो जाएगा, वाई का मान कितना है तीन है, तो दो तिया दो दो ने चार बटे ये हो जाएगा वाई, वाई का मान तीन है, तो इस तरह से हो जाएगा ये चार बटे तीन। तो ये जो है ए का कौन सा हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ए का क्या हो जाएगा थर्ड आ जाएगा। और इस तरह से इस तरह से इसे भी हल कर सकते हैं आप। थ्री एक्स है तो तीन गुणा दो बटे वाई कितना है तीन, तो तीन दूनी छः बटे तीन, तो ये तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, तो दो आ जाएगा। तो बी का दो होगा, ए का थ्री होगा, तो ए का थ्री और बी का बी का हो जाएगा फर्स्ट। तो इस तरह से बी में आपका करेक्ट आंसर होगा, ये बी होगा। इस तरह से मैं थोड़ा सा सॉल्व करके आपको बताया हूँ, इस तरह से पूरा सॉल्व कर सकते हैं आप। आगे चलिए देखते हैं, ग्राफ का अवलोकन कर उचित आंसर बताना है। पिछले वर्ष की तुलना में प्रतिशत के संदर्भ में किस वर्ष बिक्री कारोबार अधिकतम वृद्धि होती गई। इकतीसवां नंबर का क्वेश्चन, तो ये 2015, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका। चलिए अगला क्वेश्चन है, ग्राफ अवलोकन कर उचित उत्तर देवें। देखिए इसमें क्या दिया गया है, कितने वर्षों में औसत अधिक वृद्धि देखी गई है। तो देखिए कितने वर्षों में, सबसे पहले देखिए ये 15 की तुलना में 16 में देखा गया, ये ग्राफ ऊपर है। 17 की तुलना में 18 में देखा गया और फिर 19 में देखा गया, तो तीन वर्षों में इसका आंसर क्या आएगा, तीन। तो यहाँ पे बी जो है करेक्ट आंसर आएगा यहाँ पर। अगर आपको लगता है दूसरा आंसर तो कमेंट कर सकते हैं आप। आगे देखते हैं, डिजिटल शिक्षा के संदर्भ में एम ओ ओ सी का क्या अर्थ है। तो इसका सही आंसर होगा massive open online courses, D यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। डी जो है एकदम करेक्ट आंसर है इसका। कौन सा स्वदेशी पोर्टल विभिन्न सरकारी सेवाओं तक एकल खिड़की पहुंच प्रदान करता है? तो ये जो है हमारे हिसाब से डिजी लॉकर आना चाहिए, कई लोग उमंग बोल रहे थे, लेकिन आप बताइएगा इसका आंसर सही क्या हो सकता है। हमारे हिसाब से ये बी लिया जा रहा है। फाइनल उत्तर हम व्यापम में देखेंगे। जैसे बहुत सारे लोग उल्टा पुल्टा कमेंट करते हैं कि इसका आंसर तो ये है, गलत है, ये ना करें, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि हमारे द्वारा हमारे शांति हमारे संतुष्टि के लिए मिलान कर रहे हैं एक ठो, और फाइनल हम व्यापम के मॉडल आंसर में देखेंगे, बाकी आंसर वही आना चाहिए। अगला जो है निम्नलिखित में से कौन सा एक ईमेल क्लाइंट है, तो ये जीमेल आना चाहिए, उनतालीस का ए आंसर आना चाहिए। चालीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, सुरक्षित लेन देन के लिए ई गवर्नेंस में साधारणतः किस तकनीक का उपयोग किया जाता है। तो देखिए ई गवर्नेंस में जो होता है ये इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जैसे सोशल मीडिया, तो ये सोशल मीडिया सही आंसर आएगा। जब इसका एनालिसिस करके देखेंगे तो ये जो ऑप्शन दिख रहा है इसमें हमारे हिसाब से सोशल मीडिया आना चाहिए। अगर आपको और लगता है तो आप भी और कमेंट कर सकते हैं। आगे चलिए देखते हैं, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अब देखिए विश्व पर्यावरण दिवस, तो ये है पाँच जून को मनाया जाता है। अब ये ए का फोर, ए का फोर तो यहाँ मिलान करके देखते हैं ऑप्शन में, ए का फोर एक ही में दिया है, ए में नहीं दिया है, बी सी में नहीं दिया है, डी में नहीं दिया है, केवल बी में दिख रहा है, तो सही आंसर बी हो जाएगा, करेक्ट है इसका, तो बी करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए देखते हैं, वायुमंडल में निम्नलिखित हरित गैसों का जीवन काल को, जीवन काल का सही क्रम ज्ञात कीजिए। अब देखिए वायुमंडल में निम्नलिखित हरित गैस का सही क्रम हमें ज्ञात करना है, तो ये क्या होगा, चलिए सबसे पहले होगा सी एफ सी, ये क्या कह रहा है बढ़ते क्रम में, तो पहले सी एफ सी, फिर उसके बाद हो जाएगा सी एफ सी के बाद ये सी एफ सी पहला, फिर उसके बाद हो जाएगा आपका बी नाइट्रस ऑक्साइड, फिर सतही ओजोन, फिर मीथेन। तो इस तरह से सी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसमें जो है कौन सा आंसर आएगा आपका सी होगा। चलिए नेक्स्ट, ये सेट बी है, क्वेश्चन पेपर का सेट बी है, ये ध्यान रखेंगे। निम्न में से किसमें ओजोन परत पाई जाती है, तो सम तापमंडल में ओजोन परत पाई जाती है, आप सभी जानते हैं नाइन्टी परसेंट जो ओजोन होता है ये समताप मंडल में होता है। तो यहाँ पे सी करेक्ट आंसर होगा बयालीस का। और अगला अगला जो अलग अलग सेट होगा सबका क्वेश्चन एक ही है, आप देख सकते हैं, ये मिलान कर लीजिएगा, बस क्वेश्चन आगे पीछे रहता है, बाकी क्वेश्चन सेम रहता है, क्वेश्चन का क्रमांक आगे पीछे रहता है। अब देखिए ये दिया गया है यहाँ पे कि ये गद्यांश दिया गया है, एक अनुच्छेद दिया है, इसे ध्यानपूर्वक पढ़िए और इस अनुच्छेद के अनुसार ही हमें आंसर लेना है, ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले अभी पढ़ते नहीं है क्योंकि डायरेक्ट आंसर देख रहे हैं। संज्ञानात्मक क्षमता से अभिप्राय, तो जब हम अनुच्छेद को पढ़ते हैं तो ये क्या है, जानने पहचानने की क्षमता, डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा क्योंकि अनुच्छेद के अनुसार आंसर लेना है, अपने मन से नहीं लेना है। आगे चलिए देखते हैं, आ, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। तो देखिए यहाँ पे क्या आएगा, अड़तालीस नंबर का, तो ये देखिए यहाँ पे इसका अड़तालीस नंबर का आंसर होगा बी। कौन सा आंसर हो जाएगा, बी जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना अठारह सौ सत्तावन में की गई कौन सा शहर में स्थित है? तो ये कोलकाता में स्थित है, ध्यान रखिएगा। पहला उनचास का बी करेक्ट आंसर हो गया। अब अगला है, स्थापना के आधार पर कालानुक्रमिक व्यवस्थित कीजिए, सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पे देखते हैं, ये सैंतालीस, ये बी सेट का क्वेश्चन पेपर है। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग क्या क्या आएगा। आ, सबसे पहला आएगा आपका ये जो वैज्ञानिक और औद्योगिक जो परिषद संस्था है ये 1942 में स्थापित हुआ था, ध्यान रखिएगा। फिर फिर जो है इसके बाद आ जाएगा आपका ये खड़गपुर जो है इसका स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन है। उसके बाद आ जाएगा आपका दिल्ली, ये जो अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान है ये उन्नीस सौ बावन में। फिर उसके बाद भारतीय प्रबंध संस्थान अहमदाबाद की स्थापना ये जो है हो जाएगा आपका उन्नीस सौ इकसठ में। तो इस तरह से सबसे पहले चौथा, चौथा फर्स्ट फिर तीसरा, तो ये ऑप्शन किस में आएगा, चौथा फर्स्ट फिर तीसरा, ये आपका ऑप्शन देखने को मिल रहा है सी में, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका ये। अगला है देखिए, अगला हिंदी का है। शिक्षा शास्त्री प्रारंभिक शिक्षा के लिए मातृभाषा को सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम इसलिए मानते हैं, वो अनुच्छेद वाला जो देखें क्यों मानते हैं, क्योंकि मातृभाषा में संज्ञानात्मक क्षमता का विकास होता है, ये उस अनुच्छेद के अंतर्गत ये बातें कही गई है, तो ये सर्वाधिक प्रमाणिक उत्तर आ रहा है, तो सी करेक्ट होगा। तेरहवां नंबर देखते हैं, प्रत्येक भाषा में विश्व दृष्टि का तात्पर्य क्या है, तो व्यापक दृष्टि आना चाहिए इसका आंसर। और दूसरा है विश्व को देखने का नजरिया, तो ये तो नहीं आएगा, बाकी ये व्यापक दृष्टिकोण होना चाहिए इसका। अगला है भाषाओं में समानता का तात्पर्य क्या है, तो भाषाओं में जो समानता है इसका तात्पर्य क्या है, अर्थगत समानता है। क्या है, अर्थगत समानता है, सी करेक्ट आंसर होगा। अनुवाद जो है, अब देखिए अगला है, अनुवाद भिन्न भिन्न भाषाओं में निहित जिस समानता से संभव होता है वह है, तो देखिए भिन्न भिन्न भाषाओं में निहित समानता संभव होता है, तो ये रूपगत भिन्नता पाई जाती है, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगला।